स्वागत आपका डीबी भारती समाचार में मैं हूँ आपके साथ वर्षवर्मा लगातार हो रही बारिश से महाराज गंज के बकुल डीहा ग्रामजवा छेत्र को जोडने वाले मुख्य रास्ते पर बना पुल पानी के तेज दवाब के कारेड तूट कर बह गया दरसल बीते तीन दिनों से नेपाल और भारत के तराई छेत्र में हो रही लगातार भारी बारिश से नेपाल से आने वाली कई पहाडी नदियां उफान पर हैं महाराज कुझ जनपत के 99 एबम निचलोल तहसील छेत्र के कई गाउं बाड के पानी से घिर गए हैं और कई गाउं में भी बाड का पानी घुस चुका है वहीं आज सुबह बाड के पानी के दवाब से निचलोल तहसील छेत्र के बकुल डीहा ग्रामसवा छेत्र को जोडने वाले मुख्य रास्ते पर बना पुल पानी के तेज दवाब के कारण तूट कर बह गया वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह पानी का दवाब बढ़ने के बाद पुल बीच में से तूट कर बह गया है जिससे ग्रामीडों का आवा गमन बंध हो गया है मुख्य रास्ता बंध होने से कई गाउं का संपर्क तहसील एबम जिला मुख्याले से पूरी त देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर